और मिलकर उसकी अरात्ना को शुरू करेंगे ये धर्मियों यहोवा के कारण जैजैकार करो क्योंकि धर्मी लोगों को स्तूती करना शोबा देता है वीना बजा बजा कर यहोवा का धन्यवाद करो दस तारवाली सरंगी बजा कर उसका भजन गव उसके लिए नया गीत गव जैजैकार के साथ भली भांती बजाओ क्योंकि यहोवा का वचन सीधा है और उसका सब काम सच्चाई से होता है आए हम सब मिलकर प्रभु की महिमा में एक गीत गाएंगे राद्ना के गीत की किताब गीत नमबर ग्यारा एलेवन आशिश तुझसे चाहते हैं एस्वर के पिता हमाते हैं शिश तुझसे चाहते हैं एस्वर के पिता हमें आते हैं आशिश तुझसे चाहते हैं एस्वर के पिता हमें आते हैं कोई कुपिये ना ले आकत शो हम को अपनी ताकत कोई कुपिये ना ले आकत शो हम को अपनी ताकत काली दिलों को लाते हैं काली दिलों को लाते हैं एस्वर के पिता हमें आते हैं आशिश तुझसे चाहते हैं एस्वर के पिता हमें आते हैं बहुत खताएं की हैं अपने मोहत खताएं की हैं रहे निकामें जआपाएं की हैं चर्म से सर जुक गाते हैं एस वैग पिना में आते हैं काशिशे तुझे से जाते हैं एस वैग पिना में आते हैं तुम हो शक्ती मान प्रभुजी उदर तुमारी शान ये शुदी तुम हो शक्ती मान प्रभुजी उदर तुमारी शान ये शुदी हम दो साना में गाते हैं हम दो साना में गाते हैं एस वैग पिना में आते हैं हाशिशे तुझ से जाते हैं एस वैग पिना में आते हैं बंते को तु कभी न भूले दुख से दुनिया में तुने बंते को तु कभी न भूले दुख से दुनिया में तुने प्यार को जाते हैं उसी प्यार को जाते हैं एस वैग पिना में आते हैं खाशिशे तुझ से जाते हैं एस वैग पिना में आते हैं शेयर बाने की किताब पेज नमबर चार हिस्सा नमबर तीन हमारे खुदावन येशु मसी का फजल खुदा की महबद और रुहूल कुदूस की सिराकत आप सब के साथ होती रहे खिस्सा नमबर चार और पांच हम सभी मिलकर बोलेंगे ए तमाम खुदरत के खुदा तेरे आगे सब के दिल का हाल खुला है तुझे सब की मुरादे मालूम है और तुझ से कोई भेच छिपा नहीं अपने पाक रूप के असर से हमारे दिल के ख्यालों को पाक कर ताकि हम तुझ से कामिल महबद रखें और लाइक तोर पर तेरे पाक नाम की बढ़ाई करें हमारे खुदावन मसी के वसीले से आमेन आल में बाला पर खुदा का जलाल और जमीन पर उसके लोगों में सुला खुदावन खुदा आस्मानी बाश्चा तमाम कुद्रत के खुदा बाब हम तेरी परस्तिस करते तेरा शुक्र करते और तेरे जलाल के लिए तेरी हम्द करते हैं ऐ येशु मसी बाप के एक लोते बेटे ऐ खुदावन खुदा, खुदा के बर्रे तू जहान का गुना उठा ले जाता है हम पर रहम कर, तू बाप के दाहिने बैठा है हमारी दुआ कबूल कर क्योंकि येशु मसी तू ही कुदूस है खुदावन थै, तू ही पाक लू के साथ खुदा बाप के जलाल में आला है आमेन, महरबानी से बैठिये आएए हम अपने सरों को परमेश्यों की हसुरी में जुकाएंगे और दुआ में जाएंगे हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया प्रभु येशु आपके महा नाम को हम धन्यवाद देते हैं धन्यवाद हो, धन्यवाद हो, धन्यवाद हो पिता परमेश्यों के आपने पिता ये दिन हम सब के जीवन में दिया पिता परमेश्यों के हफता के पहले दिन प्रभु जी आपके हजूरी में हम आए और आपकी स्तुती आपकी अरातना हो सके हम सब के जीवन के द्वारा प्रभु जी आपने हरेक को तंदुरुस्ती दी सलामती दी अपने बरकतों से भरा प्रभु और प्रभु येशु ये मौका दिया कि आपके भवन में आपके हजूरी में आएं प्रभु और पिता हर एक के जीवन के द्वारा प्रभु जी आपकी महिमा और आपकी प्रसंसा हो खुदावन येशु प्रापना करते हैं प्रभू आपके जितने भी अजीज आपके हजूरी में आकर बैठे हैं प्रभू, हर एक को आप कबूल करो पिता परमेश्व, हर एक के मनों की चिंताओं, तकलीफों, परिशानियों को दूर करकर प्रभू, जब आपके हजूरी में ये आए हैं पिता, अपनी आनंद और आना मेरे महान परमेश्व, पिता, खास करके प्राप्णा करते कलीसिया के हर एक परिवार के लिए प्रभू ज़िए, प्रभू जो यहाँ है, जो विदेश में हैं पिता, हर एक को पिता परमेश्वर आपके सामध्थी हाथों में रखते हैं, हमारे संडे स्कूल के और पिता परमेश्वर वोमेन फेलोशिप और कलीसिया और पिता परमेश्वर जितने भी जन है पिता होने दो पिता परमेश्वर कि जब पूरे आस और पूरे उमीद के साथ जब आपके हजूरी में आते हैं और अपनी अपने मनों को खोल कर पिता परमेश्वर जब अपने जरूरतों को अपने प्राथनाओं को अपनी पीडाओं को पिता जब आपके हजूरी में रखते हैं पिता परमेश्वर क्योंकि आप हम सभी से बहुत प्रेम करते हो प्रभु जी और आप कभी नहीं चाहते कि हम आपके हजूरी से दूर रहें आप कभी नहीं चाहते खुदावनी एषू कि हम पिता परमेश्व और तकलीफ में रहे आप हमेशा हमारी प्रातनाओं को सुनते हो तो प्रातना करते हैं प्रभू कि जितने भी जन्न आपके हजुरी में आये है हर एक की प्रातना को उत्तर देना कि जब यहां से जाएं प्रभु अपने अपनी प्रातनाओं को उत्तर पाएं उनकी जोलिया आपके आशीशों से आपकी बरकतों से भरी हो और आपके नाम को जलाल देते जाएं प्रभु जो भी गीतों और भजनों को गाए, उसके द्वराव की महिमा और आपकी प्रसंसा हो, और जो भी वचन पढ़ा जाये, सुना जाये, उन सब पर आपकी आशीश और भरकत हो, धन्यवाद पिता परमेश और आपने हमारी प्राकना को सुन लिया है, प्रभु येशु मसी के नाम से मांगते हैं, आमेन. आएए हम प्रभु के वचन में से पहला हिस्सा पढ़ेंगे, जो लिया गया है, पस सैमॉल, उसका 24 सद्याए, आठवें वचन से 22 वचन तक, सैमॉल की पहली किताब, उसका 24 सद्याए, आठवें वचन से 22 वचन तक, आई हम प्रमेशर के वचन में से पढ़ेंगे, उसके बाद दाओद भी उटकर गुफा से निकला, और शाओद को पीशे से पुकार कर बोला, हे मेरे प्रभू, हे राजा, जब शाओद ने पीशे मुटकर देखा, तब दाओद ने बूमी की और सिर जुका कर धंदवट की, और दाओद ने शाओद से कहा, जो मनुष्य कहते हैं कि दाओद तरी हानी चाहते हैं, उनकी तु क्यूं सुनता है, देख, आज तुने अपनी आँखों से देखा है, कि यहोवा ने आज गुफा में तुझे मेरे हाथ सौंप दिया था, और किसी, किसी ने तो मुझसे तुझे मार डालने को कहा था, प्रन्तु मुझे तुझ पर तरस आया और मैंने कहा, मैं अपने प्रभु पर हाथ ना उठाऊंगा, क्योंकि यह यहोवा का अभिशिक्त है, फिर हे मेरे पिता, देख, अपने बागे की छोर में, मेरे हाथ में देख, मैंने तेरे बागे की छोर तो काट ली, प्रन्तु तुझे गात ना किया, इस से निश्चे करके जान ले, कि मेरे मन में कोई बुर्याई या अपराद का सोच नहीं है, मैंने तेरे बुरुत को या पराद नहीं किया, प्रन्तु तु मेरा प्राद लेने को मानो, उसका आहेर करता रहता है, यहोवा मेरा और तेरा न्याए करे, और यहोवा तुझे मेरा बदला ले, प्रन्तु मेरा हाथ तुझ पर ना उठेगा, प्राचीनों के निती, वचन के अनुसार, दुस्टता दुस्टों से होती है, प्रन्तु मेरा हाथ तुझ पर ना उठेगा, इस्राइल का राजा किसका पीशा करने को निकला है, और किसके पीशे पड़ा है, एक मेरे कुट्टे के पीशे, एक पिच्चू के पीशे, इसलिए यहोवा न्याई होकर, जब दौद शाओल से यह बाते कह चुका, तब शाओल ने कहा, हे मेरे बेटे दौद, क्या ये तिरा बोल है, तब शाओल चिला कर रोने लगा, फिर उसने दौद से कहा, तुम मुझसे अधिक दर्मी है, तुने तो मेरे साथ बलाई की है, प्रंतु मैंने तेरे साथ बुराई की और तूने आज ये परगट किया है कि तूने मेरे साथ बलाई की है कि जब यहवा ने मुझे तेरे हाथ में कर दिया तब तूने मुझे गात ना किया भला क्या कोई मनुशे अपने शत्रू को पाकर कुशल से जाने देता है इसलिए जो तुने आज मेरे साथ किया है इसका अच्छा बदला यहवा तुझे दे और अब मुझे मालूम हुआ है कि तु निश्चे राजा हो जाएगा और इसराइल का राज्य तेरे हाथ में स्तिर होगा अब मुझे से यहवा की शपत खा कि मैं तेरे वश को तेरे बाद नस्प ना करूंगा और तेरे पिता के घराने में से तेरा ना मिटा ना डालूंगा तब दाउन ने शाउल से ऐसी ही शपत खाई तब शाउल अपने गर चला गया और दाउद अपने जनों समेथ घड़ों में चला गया यह परमेश्र का पवित्र वच्छन है पढ़े और सुने जाने पे आशिश हो आमीन दौा में अपने सरों को जुकाएंगे और हमारे बीच में मिस्टर एशोक दी हैँ उनके साथ मिलकर दौा करें हे मेरे सरग और पृत्री के प्रभू सारी काइनात को बनाने वाले हर पल हर समय देने वाले सांसे देने वाले زिंदगी और जिंदगी की नेमते देने वाले जिन्दगी को आगे बढ़ाने वाले मेरे अबा पिता, मेरे स्वर्गे बाथ स्वानी इस वक तेरी हाजूरी में आते तेरा शुक्रिया दा करते, तेरा तंगवाद करते आज के अच्छे ते सुहाने दिन के लिए तेरे पाक ते पुवित्तर दिन के लिए तू इसे पाक ते पुवित्तर रखना और जहां जहां तेरे पाक पुवित्तर दिन की पूरे संसार में, हमारे देश में जिन जिन स्टेडों पर तेरे भवन, तेरे रैवर, तेरे सिवक दासियां पाई जाती उन-उन स्टेडों से आज की तेरी वर्षपे हो रही, पुवित्तर दिन की और उनों स्टेडों से वो लीड करते हैं हर तरह से प्रवजी उनको अपनी अशीशों से भरकतों से भर दे और इसी तरह वो चैरिटी एंज्यू चलाते हैं सीब्यंद वारा इंटरनेशनल लेबल पर काम करती, भूखे को रोटी, प्यासे को पानी, अंदे को आखे देते हैं और एनिवे कोई भी प्रोब्लम होने सॉल्फ करते हैं और भी जो चैरिटी तेरी मिनिस्ट्री को चलाते हैं चैनलों दरा और टीवियों में, रेडियों में, यूटूब के मद्दम से तेरी मिनिस्ट्री को चलाते हैं, लीड करते हैं उनके घारे करे करता के साथ हर तरह की उनकी रहनमाई करना, मदद करना और आज का पाक ते पुवित्र दिन तूसे पाक ते पुवित्र रखना, खास करके आज हम C.N.I. चर्च में हैं, तो जी तरह शुकर करते हैं कि आज के जो भी तेरा वच्चन हो, तेरी और से हो, तेरे सेवको को, दासी को, तेरे हाथों में सोबते हैं ये जो भी आज तेरा वच्चन दे, हमारे दिलो दमाग में हिर्दे में काम करने वाला हो, और उसी के अनुसार हम चलने वाले बने, और आई हुई कलीसिया इनके साथ हो, और जो रस्ते में आ रहे हैं प्रवजी उनके भी साथ हो ना, जो किसी वज़े से नहीं आ सके उनके भी साथ हो ना, और कियी जो लचार वमार तेरे लोग पड़े हुई हैं, जिनको हम जानते उनके लिए प्रात्रा करते, जिने हम ने भी जानते उनके लिए प्रात्रा करते, हर तरह की उनकी रहनमाई करना, अपनी तामदुरूस्ती देना, चाहे हो स्पिटलों में हो, चाह आरे खुदावां येशु मसी के नाम समागते सुन और कभूल कर आमीं पाक करूँ येशु के करीब ले जातो पाक करूँ येशु के करीब ले जातो येशु ही सहारा मेरा सब को बचाने वाला सब को बचाने वाला पाक करूँ येशु के करीब ले जातो पाक करूँ येशु के करीब ले जातो इमामे बड़ा जीना सिखा सच्चाई की राहों पे तु चले ना सिखा पाक करूँ येशु के करीब ले जातो पाक करूँ येशु के करीब ले जातो पाक करूँ येशु के करीब ले जातो साफ से दितना इश्यों औरी दुनिया में आया जो भी एमान लाया जिन्दगी का ताज पाया जो भी एमान लाया जिन्दगी का ताज पाया पाक करूँ ये शुके करीब ले ढादू पाक करूँ ये शुके करीब ले ढादू जीमा में बड़ा जीना सिखा जीमा में बड़ा जीना सिखा सच्चाई की राहों पे तो चले ना सिखा पाक करूँ ये शुके करीब ले ढादू आख करो ये शुके करीब ले ढादू जीमा में बड़ा जीना सिखा जीमा में बड़ा जीना सिखा जीमा में बड़ा जीना सिखा पाक करो ये शुके करीब ले ढादू पाक करो ये शुके करीब ले ढादू इमा में बड़ा जीना सिखा इमा में बड़ा जीना सिखा सच्चाई की राहों पे तु चले ना सिखा पाक करो ये शुके करीब ले ढादू पाक करो ये शुके करीब ले ढादू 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 प्रभु के बचन में से हम दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे जो लिया गया है रोमियो की पत्री में से रोमियो की पत्री उसका पारवाध है और उसके नौवे वचन से लेकर 21 वचन तक रोमियो की पत्री उसका पारवाध है उसके नौवे वचन से लेकर 21 वचन तक मारे बीच में मिसिस निशी है अम उनके साथ में परमेश्व के पित्र वच्चन में से पढ़ा जाएगा रोमियो की पुस्तक उसका बारमा अध्याय उसकी नौवी आई से लेकर उसकी आखिराय तक परमेश्व के वच्चन में यू लिखा है प्रेम निश्कपट हो बुराई से घ्रिना करो भलाई में लगे रहो भाईचारे के प्रेम से एक दूसे से स्ने रखो परस पर आधर करने में एक दूसे से बढ़ चलो प्रतन करने में आलसी ना हो आत्मिक उन्मार में भरे रहो प्रभू की सेवा करते रहो आशा में अनंदित रहो कलेश में स्थिर रहो प्रातना में नित्य लगे रहो पवितर लोगों को जो कुछ अवश्यक हो उसमें उनकी सहायता करो पहुनाई करने में लगे रहो अपने सताने वालों को आशिष दो आशिष दो श्राप ना दो आनंद करने वालों के साथ आनंद करो और रोने वालों के साथ रो आपस में एक सा मन रखो, अभिमानी ना हो, प्रन्तु दीनों के साथ संगती रखो, अपनी दृष्टी में बुधिमान ना हो, बुराई के बदले किसी से बुराई ना करो, जो बातें सब लोगों के निकट भली हैं, उनकी चिंता किया करो, यहां तक हो सके, तुम भरसक सब म मेल मिला आप रखो, हे प्रियो, बदला ना लेना, प्रन्तु परमेश्वर के क्रोध को अफसर दो, क्योंकि लिखा है, बदला लेना मेरा काम है, प्रभू कहता है, मैं ही बदला दूंगा, प्रन्तु यदि तेरा बैरी भुखा हो, तो उसे खाना खिला, यदि प्यासा हो, तूसे पानी पिला, क्योंकि ऐसा करने से तू उसके सीर पर आग के अंगारों का धेर लगाएगा बुराई से ना हारो, प्रंतु भलाई से बुराई को जीत लो परमेश्ण के पित्रवच्चन के पढ़े और सुने जाने पर उसकी आशिश रमसब पर हो, आमेन आए हम वोमन फेलोशिप की बेहनों के साथ मिलकर एक गीत प्रभु की महमा में गाएंगे कारीप अपने रखनी कारीप अपने रखनी तेहांग मैं सुनावा मझबूत मेरा जीत बड़ देवीन दागे मैं जागा दाट सबसे ले बड़ देवीन दागे में जाना का समेले कौमा ते ओमत आवे कौमा ते ओमत आवे उतरा निगाम आवे मत पुंत मेरा जिल्द है वाजी ते ओमत आवे आवे ते ओमत आवे ओमत आवे जाना के वाजाब आवे ओमत मत आवे निगे और आवे जावे आवे कौम आवे आवे का समेले को आवे मज मुझ मेरा दिल है अजमा जाओं जे गोडू मुझा मेरे कुगाया अजमा जाओं जे गोडू मुझा मेरे कुगाया तब घर्जी उन्ने काये तब घर्जी उन्ने काये अजमा जाओं जे गोडू मुझा मेरा दिल है जाओं जाओं जे गोडू तब घर्जी उन्ने काय। एक गीत एक गीत हम संडे स्कूल के बच्चों के साथ मिलकर भी प्रभु की महिमा में गाएंगे मेरबानी से सामने आजाएं बाद आजाएं आओं सारे दुनिया के लोगों आज नया गीत गाओं खुदावन दजीम बादिशा खुदावन के हजुराओं आओं सारे दुनिया के लोगों आज नया गीत गाओं खुदावन का नाम मुबारिक लहो उसकी नजात की खुशे खबरी दो खुदावन का नाम मुबारिक लहो उसकी नजात की खुशे खबरी दो खुदावन दजीम बादिशा खुदावन के हजुराओं आओं सारे दुनिया के लोगों आज नया गीत गाओं दुनिया में उसके जलाल का लोगों में उसके हर काम का दुनिया में उसके जलाल का लोगों में उसके हर काम का करो बयान उसके जीत गाओं सबसे अजीम वो सबसे बड़ा जिसने आस्मा बना उसके हजुराओं आओं सारे दुनिया के लोगों आज नया गीत गाओं सजिदा करे पाग दिल से यहां सजिदा करे पाग दिल से यहां सजिदा करे पाग दिल से यहां खुशे आस्मा जमी गीत गाएं जंगलों के पेड़ भी गुंगुना रहें जंगलों के पेड़ भी गुंगुना रहें क्यूंकि आज आ रहा है वो आज तुम जरूरा हो तुम सारी दुनिया के लोगों आज नया गीत गाओं खुदां मतंती इंपदेशा खुदावत के हदूरा हो आज नया गीत गाओं आज नया गीत गाओं आज ये हम सब प्रभु की हज़ूरी में खड़े हो जाएंगे और रसूलों का अकीता हम सब मिलकर कहेंगे पेस नमबर आठ हिसा नमबर चौदा का दूसरा हिसा मैं खुदा का दूरे मुतलग बाप पर इमान रखता हूँ जो आस्मान और जमीन का खालिक है मैं ये शुमसी पर इमान रखता हूँ जो खुदा का इकलोता बेटा और हमारा खुदावत है वे रहूल कदूस की कुदरत से पेट में पड़ा कुवारी मर्यम से पैदा हुआ 35 बिलातूस के एहद में दुख उठा है मसलूब गया, मर गया, और दफन हुआ आल में अरवा में उतर गया, तीसरे दिन जी उठा आस्मान पर चड़ गया और बाप के देने बैठा है वे जिन्दों और मुर्दों की अदालत के लिए फिर आएगा मैं रहूल कदूस पर, पाक एथलिक कलीसिया पर मुकद्सों की शिराकत, गुनाहों की मुआपी, बदन की क्यामत और अब दी जिन्दगी पर इमान रखता हूँ, आमेन हम सब प्रभु की हज़ूरी में बने रहेंगे और पवितर इंजील का पाथ हम पढ़ेंगे जो लिया गया है, संत लूका द्वारा लिखी गे इंजील में से उसका शेय अध्याय और उसके 27 में बचन से लेकर 37 में बचन तक, गॉस्पल लिटन बाई सेंट लूक चैप्टर 6 वर्स 27 तो 36 और हमारे बीच में पाद्री साहब है उनके साथ मिलकर प्रभु का बचन को लेकर पर्मेश्वर के वचन से पढ़ा जाएगा जो लिया गया है संत लूका द्वारा लिखी गे इंजील और उसका छेय अध्याय और उसकी 27 आय से लेकर 36 आयत तक पर्मेश्वर के वचन में इस प्रकार से लिखा है परंतु मैं तुम सुनने वालों से कहता हूं कि अपने शत्रूओं से प्रेम रखो जो तुम से बैर करें उनका भला करो जो तुम्हें श्राब दें उनको आशीज दो जो तुम्हारा अपमान करें उनके लिए प्रात्ना करो जो तेरे एक गाल पर थपड मारें उसकी ओर दूसरा भी फेर दो और जो तेरी दोहारी छीन ले उसको कुर्ता लेने से भी ना रोको जो कोई तुससे मांगे उसे दे और जो तेरी वस्तु छीन ले उससे ना मांग जैसा तुम चाते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें तुम भी उनके साथ वैसा ही करो यदि तुम अपने प्रेम रखने वालों के साथ प्रेम रखो तो तुम्हारी क्या बढ़ाई क्यूंकि पापी भी अपने प्रेम रखने वालों के साथ प्रेम रखते हैं यदि तुम अपने भलाई करने वालों ही के साथ भलाई करते हो तो तुम्हारी क्या बढ़ाई क्यूंकि पापी भी ऐसा ही करते हैं यदि तुम उन्हें उधार दो जिन से पाने फिर पाने की आशा रखते हो तो तुम्हारी क्या बढ़ाई क्यूंकि पापी पापियों को उधार देते हैं कि उतना ही फिर पाएं वरन अपने शत्रूओं से प्रेम रखो और भलाई करो और फिर पाने की आशा ना रख कर उधार दो और तुम्हारे लिए बड़ा फल होगा और तुम परम्प्रधान के संतान ठहरोगे क्योंकि वह उल्व पर जो धन्यवाद नहीं करते और बुरो पर भी क्रिपालू है जैसा तुम्हारा पिता दयावन्थ है वैसी ही तुम भी दयावन्थ बनो यह मसी की अंजील है आप्रभु येश्यू आपकी तारीफो आमेन महरबानी से बैठिये आएए हम अपने सरों को प्रभु की हज़ूरी में जुकाएं और दौा में शरीक होंगे सर्व शक्तिमान देयालू प्रभु अस्मान और जमीन के खालक और मालक अनुग्रहकारी प्रमेशर पिता आपका धन्यवाद करते हैं शुकर करते प्रभु जी आज के समय के लिए जो आपने हमारी जिंदगी में दिया कि हम सब मिलकर आपके नाम को महिमार तारिफ देते हुए इस सब्ता के पहले दिन आपकी हज़ूरी में कत्रित हो सकें आपका शुकर करते हैं कि आपने अपना अनुग्रे अपनी कृपा अपनी दया अपनी करुणा हम पर बनाए रखी और इस लाइक ठैराया कि प्रभु जी हम आपकी हज़ूरी में कठे होकर आपका धन्यवाद कर सकें आपका शुकर करते हैं प्रभु जी आपने बीते वक्त में अपने सब आपका शुकर करते हैं प्रभु शुकर करते हैं पिता परमेशर आए हुए अजीजों के लिए इनकी जिन्दगियों को मुबारक ठैराये प्रभु जो अपने दुन्यावी कामों का जो को भुला कर आपकी हज़ूरी में पहुंच जगा ब जगा जहां कहीं भी आज आपके आपके नाम से कलीसियां एकत्रित हो रही है प्रभु अन सब को ग्रहन परमाये और अपनी पाख हजूरी सब के उपर बनाए रखना एक एक जन पर अपनी कृपार दया करना प्रभु जी अपनी महिमा में भड़ा कर खड़ा करना और पिता परमेशर अर्जन आपके घर से आपकी सामस की भरपूरी के साथ जाए। पिता परमेश्वर प्रात्ना करते हैं। प्रभुजी उन सब के साथ होई है। जो बस उगाड़ियों में सफर करें उनके सफर को मुबार्ख दिए। जो समय बिमार, लाचार, कमजोर, परेशान हॉस्पिटलों में घरों में पड़े हैं पिता परमेश्वर उन सब के साथ होई है। एक एक जन को प्रभुजी अपने पवित्र हाथों से शूकर चंगाई और तंदृस्ती बख्षी। हर घर में सलामती बख्षी, हर परिवार में चंगाई बख्षी और अपने धन्यावाद में भढ़ा कर खड़ा करें। प्रात्ना करते हैं प्रीती के लिए और उस बच्चे के लिए एशलीन के लिए प्रभुजी जो वरदाण के रूप में अपने अपने अजीज़ों को दिया। प्रबू अपना अनुग्र, अपनी कृपा दया उस जचे बच्चे पर बनाए रखिए और अपनी सामर्ज से भरपूर करके उनको अपनी बरकत से भरते गए कि उनका जीवन, उस परिवार का जीवन आपकी महिमा में मुबारक ठैरे। प्रातना करते हैं मिस्टर विशाल भटी और जुजाना भटी के लिए प्रभू कि आपने उन्हें भी तंदरुस्ती में रखा और उनको जिन्दगी बख्षी है, ये बख्षी है कि आने वाला वक्त उनके जीवन के लिए मुबारक ठैरता जाए और आपकी महिमा में भड़त करते हैं वो परिवार आपका धन्यावाद करें प्रातना करते हैं पिता परमेश्वर प्रभुजी मिस्स मीना एल्फ्रेड के परिवार के साथ हुए उनके रिष्टेदारों के साथ हुए प्रभु जो इस समय परेशानी से गुजरें उनकी परेशानियों को चिन्ताओं को हर तरह की बिमारी को रोग को प्रभी येश्यु मसी के नाम से दूर करके चंगाई और खुशी बख्षे उस घर में सलामती आए आपका धन्यावाद तरुन के लिए प्रात्ना करते हैं प्रभु ची अपने बेटे के साथ हुए उसके सरीर की रहती कमजोरी परिशानी तकलीफ को भी अपने पवित्र हाथों से शूकर चंगाई बख्षे प्रात्ना करते हैं मिसिस नीना जौन के लिए प्रभु जो आज परिशानी की रोग की वज़े से आपके घर में नहीं पहुँच सके उन्हें भी अपने पवित्र हाथों से शूकर चंगाई और तंद्रुस्ती बख्षे जायन के लिए प्रात्ना करते हैं उस बच्चे को भी प्रभु तंद्रुस्ती बख्षे उसके परिवार में सलामती बख्षे कि आपका धने आवाज करते जाए प्रात्ना करते हैं पिता परमेश्वर मिस्टर संदीप जैन के लिए जो प्रभू परिशानी से गुजर रहे हैं मुश्किल के दौर से गुजर रहे हैं उसके परिवार में उसके कारोबार में प्रभू जो भी परिशानी हैं तकलीफ हैं रुकावटे हैं सब प्रभी येश्यू मसी के नाम से उनसे दूर की उस घर में प्रभू सलामती बख्षिए उसके कामकाज में सलामती बख्षिए बढ़ोतरी बख्षिए ताकि वो परिवार विश्वास में दृड़ होता आपके धन्यावाद में बढ़े प्रात्ना करते है मिस्टर टीटू मसी के लिए प्रभू जी जो टाइफाइड से परिशान है उनके रोग को प्रभी येश्यू मसी के नाम से चंगा की उस घर की चंगाई आपकी बरकत से भरपूर हो प्रभू और आपके धन्यावाद में बढ़ते आपकी महिमा और हमदोस्तना करते जाएं प्रात ना करते मिस्टर ट्रेमन के लिए जिस नौजवान का प्रभू आपके बच्चे का जन्म दिन है कि आपने उसे बीते वक्त में बीती जिंदگी में संभाला अपनी हजूरी में बढ़ाया अपने धन्यावाद में काइम किया अपनी पाक हजूरी में बढ़ाकर उसका जीवन आपकी हजुरी में मुबारक थेरे, आपकी रूप के वसीले से भड़ते, उसकी जिन्दगी आपकी हजुरी में मुबारक थेरे, पिता परमेश्यर अपनी पाक हजुरी उस नौजवान के साथ बनाए रखना, प्रात्ना करते हैं मिस्टर रोशन के लिए, और प है मैरिज अन्वर्सरी से प्रभू जी उन्हें भी अपनी बरकर से भर्पूर की दिये, ताकि वो खुशियां जो आपने अपने अजुज़ों को दी है, आपकी बरकर से भर्पूर होती जाए, प्रात्ना करते हैं मिस्टर प्रभू जी हमारे स्कूलों के साथ हो ये, इंसि जरुनती करते हुए स्कूल, इंसिटूट्स, हॉस्पिटल्स आपकी महिमा में काई। प्रातना करते हैं डॉक्टर, हेलपर, स्टाफ्स के लिए प्रभु जी पुलिस प्रशासन के लिए और पिता परमेशर आर्मी के लिए अलग-लग सेवादारों के लिए प्रभु जो अल सूरी में रह सके। प्रातना करते हैं पिता परमेशर थे मारे सूबे के लिए पंजाब, मुख्य मंत्री और उनकी टीम के लिए और पिता परमेशर हमारे सेंटर सरकार के लिए, हमारे देश के लिए Iprabhu जो सिवाएं आप ने उन्हें दी है वाफाधारी से सचाई से उसको करते हुए हमारे देश को, हमारे सुबों को तरक्टी और उनती की तरफ लेकर जाने वाले हो सकते हैं रात ना करते हैं हमारे पठान कोट शहर के लिए प्रभुजी हर घर के लिए, हर परिवार के लिए हर एक के कारोबार के लिए कि एक-एक को अपनी आशिश और बरकत से भरे, हर घर में सलामती आए, हर एक के परिवार में प्रभुजी खुशी और आनन्द की भरपूरी हो, सब मुश्किलों परिशानियों को दूर कीजिए प्रभु, सब जन मिल जुल कर रहें, आपके प्यार में भड़े, आपकी प्रभाई में चलते जाएं, प्रात्ना करते हैं, पिता परमेश्व, प्रभु जी अपनी दयाक रिपास सब पर बने, जो काम की तलाश में उनको अच्छे काम मिलने में सहाई तर मद्द करें, और ये बख्षिए, ये आपका घर प्रात्ना का घर कहलाता जाए, और जो भी प्रभु यहां आकर आपकी हजूरी में अपने आपको दीन करके अपनी प्रात्ना को आपके आगे रखता है, उसकी प्रात्ना को सुनके उत्तर दीजिए, और आपकी महिमा उसके जीवन के द्वारा हमेश्या के लिए बनी रहे, प्रात्ना करते आज के समय के लिए, जो व कि उमसी के नाम से मांगते हैं आमेन आएए हम यूद के साथ मिलकर प्रभु की महिमा में गीत गाएंगे शोले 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 रूह की आग के शोले बेज खुदावत जिनदा खुदावत देज खुदावद जिन्दा खुदावद रूप की आग के शोले रूप की आग के शोले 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 रूप की आग के शोले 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 रूप की आग के शोले कर भसमत गुसा और बदी सब बदकारी और मैं कशि कर भसमत गुसा और बदी सब वदकारीं मैं कशि भरे अपनी उल्फत हमें तू हमें नज़र आ तू ही तू तू साथ है जिसके है ये शुम तू साथ है जिसके एह ये सू दोले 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 कभी ना फिर वो डोले दोले दोले कभी ना फिर वो डोले देज खुदा मजे, जिन्दा खुदा मजे, रूप की आग के शोले, रूप की आग के शोले, जोले, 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 जोले के चश्मों की दार से और उन खोडों की मार से हम पाते हैं अपनी शिवा तेरी भी समय है नजब हम पाते हैं अपनी शिवा तेरी समय है नजब तू बख्षे उसी को जिन्दगी तू बख्षे उसी को जिन्दगी कोले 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 दिल का दार जो कोले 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 दिल का दार जो कोले बेज खुदा मर दे जिन्दा खुदा मर दे बेज खुदा मर दे जिन्दा खुदा मर दे रू की आग के शोले रू की आग के शोले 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 सब लौनते हों से दूर की बीमारिया सब का फूर की सब लौनते हम से दूर की दिमारिया सब का पूर की दाडा ली जो दिवार दी जो पाप और हम में दरार दी दाडा ली जो दिवार दी जो पाप और हम में दरार दी जोड़ा है उसको कुद से जोड़ा है उसको कुद से दोले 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 लहू से दामन दोले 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 लहू से दामन दोले देजी खुदावन दे जिन्दा खुदावन दे देजी खुदावन दे जिन्दा खुदावन दे रोपी आग के सोले रूपी आगे के सोले देजे खुदावत जिन्ता खुदावत देजे खुदावत जिन्ता खुदावत रूपी आगे के सोले रूपी आगे के सोले सोले शोले शोले रूपी आगे के सोले सोले शोले शोले रूपी आगे के सोले रूपी आगे के सोले रूपी आगे के सोले हललूया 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 रूपी आप सब को बहुत आशिश बरकते आज का वच्चन जो प्वित्र शास्त्र में से हमने पड़ा है बताता है कि हम बुराई को सिर्फ अच्छाई से ही जीत सकते हैं इविल के अउनली बी ओवरकाव विद गुड प्रभु का वच्चन हमें बताता है कि हम बुराई को बुराई के साथ जीत नहीं सकते हमारा जो जीवन हमारी जो जिन्दगी और रुजाना की जिन्दगी हमें बहुत कुछ दिखाती है अच्छाईयां भी दिखाती है और बुराईयां भी दिखाती है और वो हमारे उपर डिपेंड करता है कि हमें किसको लेकर आगे बढ़ना है हमें अच्छाई को साथ लेकर चलना है या फिर बुराई को साथ लेकर चलना है घर में परिवार में जब हम चलते हैं तो सबका जीवन एक जैसा नहीं होता अगर हम पांच लोग हैं तो पांच का सुभाव अलग-अलग है कोई गुस्से वाला है कोई प्यार वाला है और कोई दोनों की परवा नहीं करता वो कहता है इनको भी बोलने दो इनको भी बोलने दो अपना रिलेक्स रहो और अगर हम हुमन नेचर की बात करें तो चार तरह का सुभाव आम पाया जाता है सेंग्विन मेलन्कोली, फ्लेगमेटिक और कॉलरेग और उन चारों को बड़े अलग लग रीती से डिस्क्राइब किया गया है कि हर एक का सुभाव कैसा है और हमारा सुभाव कैसा भी हो उसमें बुराई भी पाई जाती है कितनी मात्रा में पाई जाती है वो अलग चीज़ें कि हमारे अंदर बुराई कितनी है और अच्छाई कितनी है कौण्टि उसकी कितनी है अच्छाई की या बुराई की वो अलग चीज़े, लेकिन पाई सब में जाती है लेकिन खुदा का वचन हमें कहता है कि हमें बुराई को अच्छाई के साथ ही चीटना है हम बहुत कुछ करना चाहते हैं कि बहुत आगे भढ़ना चाहते हैं लेकिन उसके लिए सबसे पहले हमें बुराई का सामना करना पड़े है कि मैं किसी से मिला वो मुझे बताते कहते कि पादरी साब अगर आप अच्छे काम करोगे तो आप आगे भढ़ नहीं सकते आप अच्छे बिजनस में नहीं बन सकते अगर आप अच्छे काम करोगे अगर आपको बिजनस में उपर जाना है अगर आपको तुरक्की करनी है उन्नती करनी है तो आपको आगे भढ़ना पड़ेगा तो मैंने उससे पूछा कि आपको यह बाते किस ने कही कहता है मैं किसी क पास गया मेरे काम में रुकावट आ रही थी तो इसने मुझे बुला कि अगर आप बैठके दौा करोगे और नेकी के साथ चलोगे तो आप कभी भी बिजनस में आगे बढ़ नहीं सकते हैं अगर भुणाना थो खुदा का काम है इंसान का काम नहीं है को बढ़ाना की बढ़ना का काम लेकिन अगर हम बुराही को अपने उपर हावी होने देंगे तो हम अच्छाई में कैसे बढ़ पाएं को और सब दिन्म पहले हमें उन बातों पर ध्यान देना पड़ेगा की बुरा है हमारे अंदर कोई बुराई है यह नहीं हम इतने नेक दिल इंसान हैं कि हमारे जैसा अच्छा इंसान खुदा ने कोई बनाया ही नहीं हम अगर किसी का बुरा भी करते तो भी हम कहते लेकिं हम फिर भी अच्छे अगर हम किसी की निंदा चुगली बुरी चाले बुरे विचार रहतें तो हम फिर भी कहते हैं कि हमने कभी बुरा नी किया हम बुरा नी करते हम अच्छे लोग हैं वो जो फिलोस्फी है वो हमारी है कि हम किस तरह से बुराई को और अच्छाई को देखते हैं लेकिन वचन क्या कहता है वो कौन-कौन सी बुराईयों की बात करता है प्रभु के वचन को हमने पड़ा रोमियों की पत्री बारवा द्याय उसके नौवे वचन से लिखता है कहता है प्रेम निश्कप्टो बुराई से घ्रिना करो भलाई में लगे रहो भाई चारे के प्रेम से एक दूसरे से सने रखो परस परादर करने में एक दूसरे से भढ़ चलो प्रियतन करने में आलसी ना हो आत्मी कुनमाद से भरे रहो प्रभु की सेवा करते रहो आशा में अनन्दित रहो कलेश में स्थिर रहो प्रात्ना में नित्य लगे रहो और इनको जब ऑपोजिट देखते हैं तो हम कहां पर पाए जाते हैं ट्रियं करा एक सब्सक्राइब माल धिरोधि क्या आता है आ फुर्य कुश्क्राइब का पकोल्य करना अफ भलाय में रहो से idity के लिए कहता है किन किन चीजों से हमें बचने के लिए कहता है अगर हम आगे पड़े तो वह कहता है किता बुराई के बदले किसी से बुराई ना करो जो बाते सब लोगों के निकट भली है उनकी चिंता किया और बुराई सिर्फ एक परकार की नहीं है अलग लग परकार की है हम कहते हैं मैंने कौन सा किसी का खून कर दिया मैंने कौन सा किसी को गोली मार दी मैंने कौन सा किसी को शुरा मार दिया कि मैं बुरा हूँ एक इंसान रोड पे जा रहा था तो उसने एक पॉकेट वाले को देखा जो पॉकेट मारते हैं उसको रोड पे लड़का मिला वो किसी की पॉकेट मारने लगा था तो जब उसने उसको मिला तो उसने उससे पूछा, कहता कि ये गलत काम है, तुम्हें ये नहीं करना चाहिए, उसने उस लड़के को पकड़ा, समझाया, कब से कर रहे हो, वो कहता है, बस बचपन से ये ही काम संभला है, एक्सपर्ट हो गया हूँ अभी, आपने पता नहीं कै से पकड़ लिया, तो कहता बेटा ये बुरी बात है, तुम्हें अच्छे काम करने चाहिए, इतने बुराई लेकर तुम आगे भड़ नहीं सकते, कहता मैं बहुत अच्छा हूँ, कहता अंकल जी क्या कहें, हर इंसान में कोई ना कोई बुराई होती है, हो सकता मेरी ये आपको समझी नाती हो, कोई बात नहीं मैं इस से फिरूँगा, मैं इसको छोड़ने की कोशिश करूँगा, वो लड़का बोलके चला गया, उसने उसका पर्स जिसका चीना था, जब मारा था, उसको वापिस कर दिया, लेकिन इस इनसान ने उसे बोला था, वो बैठा रहा, सोचता रहा, क्योंकि वो पहले ही किसी का मर्डर करके वापिस अपने घर को जा रहा है, जो हम बुराई करते हैं, वो बुराई नहीं है, लेकिन जो सामने वाला करता है, वो बुराई है, कि हम दूसरों को सज्जेस्ट करते कि यह काम नहीं करना चाहिए लेकिन हम खुद के जीवन को उन बुराइयों में फसाकर परिशानियों में बढ़ते जाते हैं कि मैं एक बात हमेंशे कहता हूं कि जो कोई भी काम कोई करता है वो अपने घर में खुश रहता है वो बुरा करें अच्छा करें हम उनकी बातों को सोच सोच कर अपने घरों में परिशानिया डाल लेते हैं कि जन से हमें बचने की है जरूर आपी में के ना वेला दमाग श्कार्ण अब हमारे पास करने के लिए कुछ ना हो तो फिर अंग कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं आपने अच्छा है जो जीवन दिया है हमें उसको वे तीत करना है ना कि दूसरों की बुराईयों पर अच्छाई को खतम करते हैं। खुदा ने अच्छा इंसान बनाया है। नेकी से भरा है। और बरकत से भरपूर करके हमें जीवन दिया, परिवार दिया, खुशिया दिया, नन दिया है। जिसमें हमें अपने जीवन को लेकर आगे बढ़ते जाना चाहिए। दाउद कहता है, कहता है कि शाउल को मुझे तुझे मारने का साफ मौका था। और वो एक बार नहीं, कई बार उसको मिला। यह देख तेरे कपड़े की शोर। यहां तक कि कहता है, मेरे सातियों ने भी बोला, अपने दुश्मन, हाथ आए दुश्मन को कभी भी छोड़ते नहीं है। काम खतम करते के रहा इसका। लेकिन कहता है, मैं फिर कहता हूँ, कि वो परमेश्वर का चुना हुआ, मसा किया हुआ है, मैं उस पे हाथ डाल नहीं सकता। कहता है, मेरी भलाई और उसकी बुराई का बदला कौन लेगा? परमेश्वर लेगा, हालेलोया, हालेलोया, हालेलो तो सब कुछ कर सकता है और आगे भड़ते लेकिन अगर घर में लड़ाई हो जाए तो क्या करते टंडे जल्दी से उठा भाई भेन, रिष्टेदारियों में हम एक दूसरे का सिर्फ वोड़ने तक जाते है मारने तक जाते एक दूसरे को क्यों? क्यों क्यों उसने बुरा किया और वही अगर बाहर कहीं हुई हो तो फिर हम क्या कहते है इसको प्रभू पे छोड़ दो इसको प्रभू देखेगा उसके लिए दुआ कर दो बस प्रभू बदला लेगा क्यों? घर पे भी तो ले सकता है तब प्रभू की याद क्यों नहीं आती है? तब हमारे अंदर का इंसान खत्म क्यों हो जाता है? हमारे अंदर की अच्छाई क्यों खत्म हो जाती है? और बहुत पार हम कहते हैं तू चांदता नहीं मुझे? मैं क्या चीज था? मैंने ये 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 काम किये अभी मैंने मसी को ग्रहन कर लिया इसलिए बदल गया हमने हथियार चलाने छोड़े हैं भूले नहीं पेट टाई लगे हमारा आप तो फरक क्या रह गया? जब हमने उस बात को अपनाई लिया कि हम भूले नहीं है हम ये कर सकते हैं और करके दिखा सकते हैं तो ज्यादा फरक नहीं रहा सामने वाले के करने में और हमारे कहने में कि प्रभु का वच्छन कहता तुमने सोच लिया तो समझ लो तुने कर दिया तुने सोच लिया तो समझ ले कर दिया हमारा विश्वास हमारी निष्ठा प्रभु में संपूरन रिती से बनी हुई नहीं है कि अमें सम्पूरनता दिखाने की ज़रूरत कि अपने जीवन को खुदा के हाथों में तो में सौंपने की ज़रूरत है व sulla आय। कि दुम्हारे अंदर प्रेयम है निश्कप्ट होना चाहिए जिस बुराइगी बात हम करते हैं कि हमारे अंदर और है ही नहीं है वो सबसे बड बोड़ने का तो हम कहते है इसने मुझे कहा कैसे आ यह ऐसी बात मुझे क्यूं कहेगा यह कहेगी मैं इसकी क्यूं सुनूं जबकि जरूरत है कि जब हमने सुना देखा मैसूस किया तो हम अपने जीवन को बदलें तभी हमारे अंदर प्रभु की महिमा होगी तभी हम बुराई को जीत पाएंगे और जब हम उन विचारों को वैसे सोच के चलेंगे हम कभी भी बुराई को जीत नहीं पाएंगे हमारे अंदर जो गुराई है हमारा फ्रेंड सर्कल भी वैसा डूढ़ते हैं जो हमें खौंसला यह नहीं देता कि छोड़ कुछ नहीं होता आगे बढ़ते हैं कहते हैं नहीं मैं तेरे साथ हूं चल जो करना है अभी करते हैं बाद में मूड बदल जाएगा गुसा ठंडा हो जाएगा अभी जो करना है कर देते हैं जो हमें बुराई की ओर लेकर है और अगर हमारे फ्रेंड सर्कल में कोई ऐसा रस्त्रय होता है जो कहते हैं नहीं तुझे ठंडे दिमाग से सोचना चाहिए सभी उसको कहते हैं तू जा तुझे डर लगता है पीछे हो जा तुझे हमारे साथ आने की ज़रूरत है हम उसको जबकि उसे साथ लेकर चलने की ज़रूरत है, उसको अपने साथ लेकर आगे बढ़ने की ज़रूरत है, हम हमेशा भुराई करने में उतावले क्यों रहते हैं, क्योंकि हमारे अंदर भुराई भरी रहते हैं, पुलाने वो है, वो है, वो है, वो है, वो है, वो है, बस जतना मर्ची बुलवालों, चाहे हम उनको जानते हों, चाहे हम ना जानते हैं, लेकिन हमें बोलना बहुत अच्छा लगता है, अच्छा होना चाहिए कि हम अच्छा ही बोले, प्रभु का बच्छन कहता है, प्रेम कै इसा होना चाहिए निश्कप्त होना चाहिए अगर हम अपने में प्रेम रखते हैं मसी का परमेश्वर का प्रेम रखते हैं अगर हम अपने आपको परमेश्वर के चुने हुए कहते हैं तो हमारे अंदर जो प्रेम है वो निश्कप्त होना चाहिए स्वार्थ नहीं होना चाहिए उसमें जब हमारे प्रेम में स्वार्थ आता है तब हम खुदा की हजूरी से दूर हो जाते हैं और अपने आपको खुदा की हजूरी से दूर पाते हैं प्रभु का वचन हमने पड़ा संत्लुका द्वारा लिखी गें इंजील में वहां पर क्या कहता है कहता है प्रतु मैं तुम सुनने वालों से कहता हूं कि अपने शत्रूं से प्रेम रखो हम तो अपनों से प्रेम नहीं रख पाते शत्रू तो बड़ी दूर की बात है हमारे घरों में हम कहते हैं मैं फुलाने से बात नहीं करता मैं उससे बात नहीं करता मैं अपने भेहन भाईयों से बात नहीं करता कितने साल होगे इतने साल होगे हमने उनसे बात नहीं की हमारा तो भी हम नहीं आएंगे, अगर उदर कोई मर के, हम उदर भी नहीं जाएंगे, और घर पे बैठे कुड़ते रहते हैं, बलाने को पता नहीं क्या हो गया होगा, यह हो गया होगा, वो हो गया होगा, हमें फोन करनी मैं सकता, जा मैं सकता नहीं, यह नहीं करेंगे, तो क्या हो लामती क्यों नहीं पूछ सकते किस मसीहत को लेकर हम आगे बढ़ते हैं कि हमारे अंदर इतना वैर एक और गुसा भरा है कि हमें एक दूसरे से बात नहीं करना चाहते है और हम अपने आपको भाई बहन कहते हैं प्रभु का वचन कहते हैं अगर तेरे भाई के साथ तेरी कोई कोई भी गिला शिक्वा है तो अपनी भेंट को पीछे द्रवाजे पर छोड़ते सबसे पहले जाकर उससे सुला कर और उसके बाद अपनी भेंट वेती पर लेकरा तो खुदा उसको ग्रहन करेगा और तुझे बरकत देगा और प्रभु का वचन यहां पर कहता है कहता मित् जब हमारे अंदर प्रेम भावना होगी तब हम किसी का भला सोच सकते हैं अनय था हमारे अंदर बुराई ही पैदा होती है प्रभु का वचन कहता है उनका भला करो बहुत मुश्किल है किसी का भला करना बहुत मुश्किल है और जो बार बार हमें गुस्सा दिलाए उसका भला करना और मुश्किल यह तो किसी की सुनता नहीं यह सुनती नहीं है तो हम इनका भला क्यों करें यही अंतरे आप में और खुदा के वच्छा खुदा के चुने हुओं में और दुनियावी इंसान में यही अंतर प्रभु येश्यु मसी को सलीप पर चड़ाया गया सलीप पर चड़ने के बाद प्रभु येश्यु मसी क्या कहते है पिता इन्हें माफ कर, शमा कर तो सलीप पर नहीं चड़ाया गया फिर हम इतने दूर क्यों हो गए वो तो सलीप जिसके रास्ते पर हम चलते हैं जिसकी एकवाई में हम बढ़ते हैं वो सलीप पर चड़ने के बाद भी अपने लोगों के लिए अपने भाईयों के लिए शमाय आचना खुदा से मांगता है लेकिन हम तो छोटी सी मुश्किल के आजाए हम अपनों से दूर हो जाते हैं दूर हो जाते हैं प्रभु का वचन ध्यान से पड़े वो कहता है जो तुम्हें श्राप दे उनको आशिश दो बड़ी मुश्किल है कोई आपको गाली दे और आप उसको बोले जार अपते नू बरकत देए बहुत मुश्किल है कि तो एक देगा तो मैं दो दो देगा तो मैं चार दूंगा तुझे कह लगता है गालियां सिर्फ तुझे ही आती है हमें भी आती है हम कहते हैं और अगर हमें नहीं आती तो हम उसको डूंड लाते हैं किसी फ्रेंट सरकल में से जो गालियां निकालता हो या निकालते हैं उसको खड़ा कर देते आगे देख इसका जवाब दे क्योंकि जवाब देना बहुत जुरूरी है हमारा यह चीज़़त और मैंने बहुत रेर फै किसी की बुराई का जवाब अच्छाई से देती है और बहुत भार ऌफ्र और बुरा बोलते हैं गालियां देते हैं लोग उनको और तंग करते हैं Representatives से और जिब करते हैं कि और जो बोल रहे हैं वो यह नहीं सोचते कि लोग हमारा तमाशा बना रहे है कि हमें अपने जीवन को बदलना चाहिए प्रभु का वच्छ नहीं आपर क्या कहता है कहता है जो तुम्हारा अपमान करें उनके लिए प्रात्ना करूं हम इन बुराइयों से दूर रहने के लिए परमेश्र का वच्छ नगवाई करता है आशिश देना और प्रात्ना करना भला करना यह तुम्हारे अंदर होना चाहिए कि किसी को डाइबेटीज होना तो वो कहता है कि कि is the video को हो भी पिर आपको कब से है किते हमारे बज़ूर्गों को भी थी आपको बी पी की बिमारी पहले से ती थी नहीं हमारे बढ़ों को थी फिर तो आपको भी हो जाएगी के चलो हो गई Central कि इसका मतलब आपके भी बच्चों को गई जुनियोलजी में चलती है रहे हैं हम तो अपने आपको मसी की संतान कहते हैं परमेश्वर की संतान कहते हैं हमारे वो जुनियोलजी बदलती क्यों नहीं है उसने तो अच्छा करना सीखा भुरा करना त्याग दिया फिर जब हम वचन के मताबिक भलाई करना, भला करना, आशिश देना और दुआ करना क्यूं जाहिर नहीं हमारे जीवन से? हमें वो जाहिर करना पड़ेगा, कि ये जो चीजे हैं हमारे अंदर बहुत आयद से पाई जाती हैं, क्यूं? क्यूंकि हम मसी के लोग हैं, परमेश्वर की संतान हैं, आलेलुया, और प्रभु का वचन क्या कहता है? कहता है कोई एक गाल पर थपड मारे और उसकी और दूसरा भी फेर दे, एक कलीसिया में जाने का मौक़ा मिला, है जर्में ट्रेनिंग में था गुजरात में, गुजरात में तो एक कलीसिया में पास्टर साब परचार कर रहे थे इसी वर्स को लेकर कैते हैं जी कोई एक गाल पर थफढ के तो उसकी और दूसरा भी फेर कि लिफ क्लिशिया यह नहीं पादरी नहीं नहीं पढ़ता या पास्टर नहीं पढ़ता कलीश्य भी पढ़ती है और कहते केलीशिया में से भी एक जल्दी से खड़ा हुआ पास्टर साब मैं कुछ कहना चाहता हूं कहते हां बोलो बैए कहते लेने से देना मुबारक है इससे पहले कोई मारे आप पहले उसको दे दो करें अच्छे दे उसको पहले दे दो किते यह हमारा तरीका है वजन को पढ़ने का हम कहां की वर्ष उठाकर कहां पर फिक्स कर देते हैं पता ही नहीं चलता क्योंकि हमें वो लाइन अच्छी लगती है हमें अपना तरीका अच्छा लगता है अपना ने में हम अपने जीवन की बुराई को छोड़ कर बल्कि उसको निकलने का उस रास्ते को बदलने का अल्टरनेट ढूंड लेते हैं और जगार लगाने में पंजाबी माहिर है कि को कोई ना कोई रास्ता निकालने में तेयार है है हुआ का वचन जगार लगाने वाली चीज निहीं है हम अपने जीवन को खुदा के हाथों में कैसे लेकर चलेंगे किसी को देख कर खुदा हमें बरकते नहीं देता हमारे जीवन को नहीं बढ़ाता हमें आशिशे नहीं देता वो हमारे साथ जो रिष्ट है उसके मताबिक हमारे जीवन में कारिया करता है जो जिन्दगी खुदा ने हमें दी है उसके मताबिक वो हमें चलाता है और प्रभु का वचन इसलिए हमें कहता है कहता है जो कुछ जो कोई तुम से मांगे उसे दो और जो तुम से और जो तेरी दोहर शीन ले उससे ना मांग जैसा तुम चाहते हो कि लोग तुमारे साथ करें तुम भी उनके साथ वैसा ही करो हालेलोया कितने बड़ी बात प्रभु का वच्छन कहता है जैसा तुम चाहते हो कि लोग तुमारे साथ करें तुम भी वैसा ही हम चाहते कि लोग हमारी इज़त करें हमें प्यार करें और हम कुछ भी करते रहे हर जगा मानी बैठी होती है ना पिता बैठा होता है हम घर में कुछ भी करें, वो कहते हैं, कोई बातनी सुदर जाएंगे घर से बाहर निकल के देखें, दुनिया कुछ और खुदा का वचन कहता है, जैसा तुम चाहते हो कि लोग तुमारे साथ करें, तुम भी उनके साथ वैसा ही करो अगर हम चाहते हैं कि हमारे साथ अच्छाई हो, हमारा अच्छा हो, हमारा भला हो, लोग हमें आशिश दे, तो हमें भी उन शब्दों का इस्तेमाल अपने जीवन में करना ही करना पड़ेगा, प्रभु का वचन क्या बताता है, क्योंकि पापी बहएसा ही करते हैं, अगर तुम पाप रख, एक दूसरे से प्रेम करते हैं, अपने मेल मिलाप रखने वालों से प्रेम करते हैं, एक दूसरे से लेंदेन करते हैं, तो सभी ऐसे ही करते हैं, भलाई तो वो है जो हम दूसरों के लिए करते हैं, अपनों के लिए तो सारे करते हैं, किसी के लिए भला करके देखो, दूसरों के लिए करके कुछा वह जादे लोग अपने प्रहों के लिए प्राफ्ण गड़ता है कि एख कड़ा हुआ ड्रेंग वह द्द का मतलग है क्विदा आपको जुटे वा तो इस्टहरे असले अपने महलों के लिए प्राफ्ना करते है हम बुराई को छोड़ना चाते हैं छोड़ना चाते कि नहीं छोड़ना चाते हम चाते कि हमारे गलियों में से महलों में से हर तरे की बुराई दूर हो जाए हमारे शेहरों में से हर तरे की बुराई दूर हो जाए हमारी गंदगी दूर हो जाए और हम साफ सुथरे रह सके हाल पाई को अपने से दूर करना चाहते हैं गंदगी को अपने से दूर करना चाहते हैं कैसे करते हैं अपने घर का कूड़ा बांते है और गली में फेंक देते मेरा घर साफ सुत्रा है पडोसी बोलेगा भाई यहां क्यों फेंक दिया गली है सरकारी है, कोई भी फेक सकता है और ये रोड जो बाहर वाला है न, आप आम देख सकते हो त्रेडी वाले, दुकान वाले, काम वाले, घर वाले उचाए घर पीछे भी हो गली में, तो भी कुडाला के रोड पे फेक के जाएंगे क्यों? क्योंकि हमारा गली मोहला, साफसुत्रा और अच्छाई से भरा हुआ होना चाहिए सौर प्रिया कुडे वाले को नहीं दे सकते हम कि भाई कुडा उठाके ले जाओ जबकि गॉर्मेंट ने हमारे लिए लगाए हुए हैं हम कहते हैं गाड़ी आती है अपने आप उठाके ले जाएगी लेकिन हम गंदा करने से पीछे नहीं हटेंगे हम बुरा करने से पीछे नहीं हटेंगे हम अच्छे इंसान है इसलिए अच्छे इंसान कैसे बनते हमारे काम प्रगड करते हैं कि दौकी को सहर के लिए जाते दूसरे के गेट के सामने उसको पोटी करवाते हैं है हम अच्छे लोग है पुराई उसको त्यागना पड़ेगा जरूरी नहीं है कि हम किसी को जाके गोली मारे शुरा मारे तभी वो बुराई है ये सारी जो किसी को हर्ट करती है चीज वो बुराई ही बुराई है पाप क्या है अगर हम बाइबल कुईतर शास्तर को पड़े तो पाप क्या है हम कहते है आदम हवा ने फल खाया बहुत बड़ा पाप कर दे उन्होंने खुदा के हुकम की पालना नहीं तो वह सबसे बड़ा गुना था खुडा ने जिस काम के लिए उन्हें मना किया था भू काम उन्होंने किया शाल को कि वचन क्या कहता है कहता हुकम मानना बली proteins데र्णे से बेतर है अगर तुम्हें हुकम नहीं माना तो तुमारी बली तुम्हारा बेंट तुम्हारा सब कुष वियर्थ रहे जाएगा हिए अगर हम अपने आपको बुराइह मुगत करना चाथे तो शुरुवात अपने आप से करने पड़े अपने जीवन से करने पड़ेगी अपनी रोझाना की आधतों से करनी पड़ेगी किसी के घर के सामने कुड़ा फेक दिना और हम बहुत अच्छे इंसान हैं ये चर्च की दिवार सारी कुड़े के साथ भरी होती है और सभी अच्छे लोग रहते हैं आसपास में हम पड़े लिखे और अच्छे लोग है कितनी अच्छाई हमारे अंदर है हमें उसको समझने की जरूरत है किसी का बुरा सोच लिया तो हम अच्छे कैसे हो गएं किसी का बुरा कर दिया तो हम अच्छे कैसे हो गएं खुदा का वचन कहता है एक दूसरे के लिए क्या करो प्रात्ना करो एक दूसरे का भला मांगो एक दूसरे को आशिश दो मेल मिल आपसे रहो तुमारे अंदर जो प जैसा तुम चाहते हो कि तुम्हारे साथ कोई वेवहार करे, तुम भी वैसा ही करो, अगर हम चाहते हैं कि हमारे साथ अच्छा हो, तो हमें भी अच्छा ही करना पड़ेगा, हमें भी अपने जीवन को बदलना पड़ेगा अपने काम करने के तौर तरीके को बदलना पड़ेगा उस प्रेम को भड़ोतरी देनी पड़ेगी जो प्रभु येश्यु मसी के द्वारा हमें मिला है कि वो सलीप पर चड़ाए जाने के बाद भी वो कहता है है पिता इन्हें मौफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या कर रहे है पर प्रभु का वचन क्या कहता है कहता है जब तुम ऐसी भलाई करोगे निश्कप्त होकर करोगे निर्स्वार्थ होकर भला करोगे तो क्या होगा और तुम परप्रधान की संतान कहलाओगे हालिलुया कहने से संतान नहीं बनती उसके गुण भी दिखने जाई और प्रभू का वच्छन कहता है जब हम उसकी अगवाई के साथ बुराई को छोड़कर भलाई में आगे बढ़ेंगे तब ही वो कहता है तुम पर्मप्रधान की संतान ठहरोगे और कहता है क्योंकि वे उन पर जो धन्यावाद नहीं करते हैं और बुरों पर भी क्रिपालू है जैसा तुमारा पिता द्यावांत है वैसे ही तुम भी द्यावांत है अगर हम द्यावांत हैं तो हमें कैसे बनना पड़ेगा जैसे हमारा पिता द्यावांत हम अपने आपको भलाई करने वाला कहते हैं तो हमें कैसी भलाई करने वाला बनना पड़ेगा जैसे हमारा स्वर्ग्यापिता भला करता है अपने आपको अच्छा इंसान कहते हैं तो उसके जैसा बने हम कहते हैं कि भड़े हो के कैसे बनना है किसके जैसे बनना चाहिए, तुने ना भड़े हो के अपने ताये के जैसे बनना है, अच्छा अंच्सा, तुने भड़े हो के अपने बुवा के जैसे बनना है, अच्छा पढ़ना, लिखना है, ये करना है, वो करना है, तुने भड़े हो के अपने मासी के जैसे बनना है, उसके जैसे बनो, प्रमेश्वर के जैसे बनो, कहता है जैसा तुम्हारा पिता दयावन्द है तुम भी वैसे बनो, हालेलोया, जैसे तुम्हारा स्वर्गिय पिता है तुम भी वैसे बनो, क्योंकि वो निश्कप्ट है, उसके अंदर किसी भी तरह की बुराई पाई नहीं ज जाती है कुदा कहता हम इंसान के जैसा बनना जाते हैं इसलिए बहुत पार हमारे अंदर की बुराई खत्म नहीं होती हमें उसके जैसा बनना है जिसने हमें बनाया है ताकि हमारे अंदर की बुराई खत्म हो और हम उसकी बरकतों में बढ़ते और खुशियों और आनन में बर पूर होते जाएं हमारे अंदर वो आशिश दिखे निश्कप प्रेम दिखे और हमारा अभी मान खतम हो और कहता है जब तुम यह सब करोगे तो क्या होगा कि तुम बुरा करने वालों के सिर पर अंगारों का धेर लगाते हैं उनके मन अपने आप कुदा बदलता रहे और वो कहता है बदला लेना तेरा काम नहीं है मेरा काम है थुदा का काम है बदला लेगा कि फुदा पे छोड़ दो कि हम खुदा के काम भी खुद करने लग गए तो खुदा क्या करेगा कि हमें कोई भड़े घर में बोलते कि यह काम कर दे तुम कहते कर लेते हैं लेकिन किसी दूसरे को बोल दे कि तू यह करा मैं यह कर लेता हूं इसको बोल दो कि यह कर आपको इसलिए बोला गया क्योंकि आप पर उनको भरोसा है कि आप कर सकते हैं खुदा ने आपको लाइक कर आए खुदा का वचन भी हमें इसलिए तियार करता है खुदा कहता है जो का परमेश्वर का है वो परमेश्वर पर छोड़ दो जो आपका है वो आप करो आपको प्रमेश्वर ने कहा है कि आप बुराई को भलाई से जीतना शुरू करें अपने जीवन को बदलें अपने जीवन की बुराई को खतम करें दूसरों की अपने आपको दे जाएगी और खुदा आपको बर्कतों से भरता हुआ अपनी संतान कहने के लाइक ठहराएगा और आपको दिखावन्त बनाता हूँ अपने जैसा बनाता जाएगा प्रभू आप सब को बहुत आशिशों बर्कत दे आमेन आएए हम सब प्रभू की महिमा में खड़े हो जाएंगे मिलकर जबूर गाएंगे गित नमबर 460 जबूर नमबर 91 या रब तु मेरी पहना है तु तु है मेरी जाएंगे उसके साथ अपनी फेंटे खुदा की महिमा करेंगे या रब तु मेरी पहना है तु है मेरी जाएंगे या रब तु मेरी पहना है तु है मेरी जाएंगे तु दावन देविच रेंदी है तु तेरा है मताएंगे तु दावत देविच रेंदी है सो तेरा है मताएंगे सो तेरे उते कदी मीना आपते आवेगी सो तेरे उते कदी मीना आपते आवेगी सो तु दावन देविच रेंदी है तु दावेगी या रब तु मेरी मना है तो तु है मेरी जाएंगे तेरे मास्ते करेगा परिष्ट आनु पर्माद के ओ सब तेरे मास्ते करेगा परिष्ट आनु पर्माद के ओ सब तेरे आरावेद्यों तेरे नीगाद के ओ सब तेरे आरावेद्यों तेरे नीगाद या रब तु मेरी पाना है तो तु है मेरी जाएंगे तो तेरे नु अपने आप उठावने जे सब तेरे नु अपने आर्था दे ओ आप उठावने जे सद पंतरा देना ठेरे पेर ना तेरे न थेटाथा गावने के सदे पत्रादे नल तेरे पैरना तेटा आवड़िगे यारब तू मेरी माना है तो हो तू है तेरी जान तू दावत देविच रेंदी है तो तेरा है मकार तू शेरित साप लतारेगा शेपत चे अजगर भी तू शेरित साप लतारेगा शेपत चे अजगर भी तो पैरा है ठापे में गाफिर खोप्डियो ना दी तू पैरा है ठापे में गाफिर खोप्डियो ना दी या रब तू मेरी माना है तू तू है तेरी जान तू ना मत दिर विच रहती है तू तेरा है मकार कुर्बानी तेरी जान कुर्बानी तेरी सारी करे आपे ओ कबूर कुर्बानी तेरी सारी करे आपे ओ कबूर कुर्बानी तेरी जान दी जान दी विच रहती जान कर देगा देयालू प्रभू इस भेंट को आपके हाथों में स्पुर्द करते हैं जो आपके दिये हुए मेंसे सब ने खुशी के साथ आपके घर में प्रभू जिन भंडारों से आया उन्हें हमेशा भरे रखे बर्कतों से भरपूर करें अपनी महिमा में इस्तेमाल करें और ये बख्षिये ये भेंट आपकी सेवा में इस्तेमाल करें शुकर पवितर करें प्रभू येशु मसी के नाम से मानते हैं हम प्रभू की प्रात्ना सब मिलकर कहेंगे आए हमारे बाद, आप जो आस्मान पर है, का नाम पाक मना जाए, आपकी बाद शाहत है, आपकी मर्जी जैसे आस्मान पर पुरी होती है, जमीन पर भी होती है, हमारे रोज की रोटी आज हमें बख्षते, जैसे हम अपने एक सूर वारों को मौफ करते हैं, हमारे एक सूर हमे पुराई से बजाए क्योंकि वाशाहत, खुद्रत और जलाद हमेशा तकाविए आमेशा तकाविए आमेशा अब हमारे खुदावद ये शुमर्सी का फजल, खुदा की मौहबद, रहूल कदूस की शराकत और बरकत, अब से लेकर हमेशा तक, आए हुए अजीजों के साथ, आपके खादमगीरों के साथ, जो नहीं आ सके प्रबून के साथ, और तमाम पवितर लोगों के साथ, हमेशा तक होती रहें, आमेशा तक होती रहें, आमेशा आमेशा आप सब को असलाएँ,